Welcome to Ayesha mummy's kitchen. अस्सलाम वालेकुम। आज हम बना रहे हैं चिकन नगेट्स, जिसके लिए हमने लिया है chicken 250 ग्राम,
उबले हुए और कटे हुए दो आलू,
दो तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, ग्रीन ऑनियंस कटे हुए फोर टेबल स्पून डाल देंगे हम। वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। कुटी हुई काली मिर्च one and the half teaspoon डाल देंगे। नमक हस्ब ज़रूरत डाल दें। इसमें हमें ब्रेड डाल देना है और इन सबको अच्छे से हमें मिक्स करके पीस लेना है। chicken को हमने पीस लिया है। हमने एक गिलास में पाइपिंग बैग डाला है और इसमें हमें ये chicken का मिक्सचर डाल देना है। बच्चों के लंच बॉक्स के लिए हम इसे इसी तरह फ्रिज में रख देंगे बना के। इस मिक्सचर का हम रिंग बनाएंगे। एक प्लेट पे बटर पेपर लगा लेंगे। अब इस तरह से पाइपिंग से रिंग बनाएंगे और बनाने के बाद इसे फ्रिज में रख देंगे। हमने इसे फ्रीज से निकाल लिया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। सबसे पहले हम इसे Maida में कोट करेंगे, फिर अंडे में, फिर हम इसे ब्रेड क्रम्स में कोट करके कढ़ाई में हमने Oil गरम कर लिया है। अब हम इसे इसमें डाल देंगे। इसी तरह हमें चिकन नगेट्स को एक एक करके Maida में, फिर अंडे में हम और ब्रेड क्रम्स में डाल के फ्राई कर लेंगे। इसे हमें मीडियम आंच पे पक फ्राई करना है ताकि chicken अंदर से भी अच्छे से पक जाए और बाहर से क्रिस्पी हो जाए। ये ब्राउन हल्का कलर हो जाए तो हमें इसे निकाल लेना है। चिकन नगेट्स हमारे तैयार हो चुके हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो आयशा मम्मी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।